नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। होपफुली आप सभी स्वस्थ ही होंगे। तो आपके लिए गुड इन्फॉर्मेशन हम आपके लिए लेके आज इन्फॉर्मेशन बताने से पहले मैं बता दूं, ये हमारा इंस्टाग्राम अकाउंट है, फॉलो कर लीजिए। यहाँ पे जितने भी आपके डाउट हैं सभी डाउट क्लियर हो होंगे। हमारे पांच मेंबर ऑलरेडी इस पेज को चला रहे हैं, अकाउंट को चला रहे हैं। आप यहाँ पे कुछ भी पूछ सकते हो, कोई भी डाउट हो डायरेक्टली पूछ सकते हो यहाँ पे। धन्यवाद। चलिए अब हम आपको बताते हैं खुशखबरी क्या है Jammu University की तरफ से, क्या Jammu University ने नोटिफिकेशन आउट किया है। के हैं जितने भी स्टूडेंट्स थे जिन्होंने Jammu University के अगेंस्ट प्रोटेस्ट किया था हमारे साथ, इवन हम Jammu University भी गए थे इससे, इसके मामले में, इवन शांति से भी किया था, लेकिन और शांति से तो माने नहीं Jammu University, इसीलिए प्रोटेस्ट करना पड़ा। और आपको मैं गुड इन्फॉर्मेशन ये बता दूं कि Jammu University ने इस बार जो एलिजिबिलिटी है फिफ्थ सेमेस्टर की वो चेंज कर दी है। ये बहुत जो खुशखबरी है आपके लिए, सिर्फ आपके लिए मुबारकें हैं आप सभी को कि आपका जो प्रोटेस्ट है वो कामयाब रहा है। Jammu University ने नोटिफिकेशन आउट कर दी है आज ही के दिन, जिसमें ये है कि ये सिर्फ जो रिलैक्सेशन मिली है इस बार फिफ्थ सेमेस्टर सिर्फ इसी बैच को मिली है। नेक्स्ट से नेक्स्ट जो बैच आएगा उसको रिलैक्सेशन नहीं मिलेगी। जो नोटिफिकेशन है सात जून 2024 का वही रहेगा। इसमें यह है कि फर्स्ट सेमेस्टर पूरा पास होना चाहिए आपको, सेकंड सेमेस्टर के आपके फिफ्टी परसेंटेज क्रेडिट और थर्ड सेमेस्टर के भी फिफ्टी परसेंटेज क्रेडिट होना चाहिए। और साथ ही साथ जो फोर्थ सेमेस्टर का है सभी आपको इंटरनल असेसमेंट पास होनी चाहिए सभी सब्जेक्ट्स की। तो फिर से बता देता हूँ, फिफ्थ सेमेस्टर में अगर आपको एडमिशन लेनी है इस बार तो फर्स्ट सेमेस्टर का पूरा, पूरा जो सब्जेक्ट है पूरा पास होना चाहिए फर्स्ट सेमेस्टर का, fifty percentage credit second semester और थर्ड सेमेस्टर के, और साथ ही साथ फोर्थ सेमेस्टर का इंटरनल पूरा पास होना चाहिए, तभी आपको एडमिशन मिल सकेगी। ये काफ़ी बड़ा चेंजेस जो Jammu University की तरफ से नोटिफिकेशन आया है अभी अभी। और बता दूं ये सिर्फ इस बैच के लिए है, नेक्स्ट बैच जो आएगा Jammu University में फिफ्थ सेमेस्टर में एडमिशन लेने के लिए उसका वही सेम Eligibility Criteria होगा। धन्यवाद।